सुप्रभात बच्चों, आज हम लोग अध्याय आठ पढ़ने वाले हैं, जिसका मुख्य शीर्षक है संज्ञा। संज्ञा के बारे में हम लोग पढ़ते हैं, संज्ञा किसे कहते हैं और संज्ञा के कितने भेद होते हैं। संज्ञा की परिभाषा के बारे में भी हम लोग आज जानकारी हासिल करेंगे। संज्ञा पद का अर्थ ही है नाम। ऐसे पदों को जो किसी व्यक्ति, जंतु, स्थान, वस्तु, विचार, अवस्था या भाव का बोध कराता हो, उसे हम क्या कहते हैं? उन्हें हम संज्ञा पद कहते हैं। जैसे लड़का, गाय, पुनीत, रश्मि, दिल्ली, मुंबई, पहाड़, सब जितने भी उदाहरण है, ये सब संज्ञा के उदाहरण होते हैं। अब बच्चों, हम लोग यहाँ पे पद पढ़ेंगे पद। पद का अर्थ होता है जो वर्णों का समूह होता है उसे हम कहते हैं पद। यानी जो छोटे छोटे शब्द होते हैं उसे वर्ण बनते हैं, और जो वर्णों का समूह होता है उसे हम क्या कहते हैं? उसे हम पद कहते हैं। तो पद, संज्ञा पद का अर्थ ही होता है नाम, यानी जो भी हो गया, ये जितने भी उदाहरण हैं ये सब संज्ञा के उदाहरण है, संज्ञा पद के उदाहरण होते हैं। वाक्य में संज्ञा पद की पहचान हम लोग कैसे करेंगे? जब वाक्य होगा, जब वाक्य बनाया जाएगा तो उसमें हम कैसे पहचान करेंगे कि ये जो है, ये जो वाक्य है, ये जो शब्द है, ये जो पद है, ये संज्ञा पद का है, संज्ञा है। तो संज्ञा पद के बाद विभक्ति या परसर्ग ने, को, से, के लिए, पर आदि आ सकता है। बच्चों यहाँ ध्यान देंगे, विभक्ति या परसर्ग दोनों एक ही होते हैं। दोनों का अर्थ होता है विभक्ति में ने, को, से, के लिए, में, पर आदि सब लगते हैं। जैसे राम ने लक्ष्मण को छात्रा के लिए हाथी पर, पेन से, मुंबई में, ऊंचाई पर, यानी ये जितने भी हैं ये सब सब क्या है, संज्ञा पद हैं। और जो पर है, से है, में है, पर है, आ, ये ने है, को है, से है, जितने भी है यानी के लिए हैं, ये सब क्या कहते हैं, विभक्तियां लगती है। यानी संज्ञा शब्द में, संज्ञा पद में विभक्ति लगती है तो भी वह संज्ञा पद ही कहलाते हैं। संज्ञा पद के पहले विशेषण का भी प्रयोग हम कर सकते हैं। जैसे बड़ा भाई, नया घर, बूढ़ा आदमी आदि में संज्ञा शब्दों के पहले क्रमशः बड़ा, नया, बूढ़ा, विशेषण शब्द आदि भी लगाया जा सकता है। संज्ञा पद के पहले विशेषण का प्रयोग भी हम लोग कर सकते हैं। उसके बाद परसर्ग या विशेषण न होने पर भी संज्ञा पद किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान के नाम के कारण पहचाना जाता है। जैसे रोहन जाता है, नी, नीना पॉपकॉर्न खा रही है, खाती है, यानी जो नीना है और जो रोहन है ये क्या है, ये संज्ञा शब्द होते हैं। और संज्ञा के आगे अभी हम लोगों ने पढ़ा थी कि इसकी विशेषण शब्द भी लगा सकते हैं। जब संज्ञा पद के, जब संज्ञा, जब वाक्य हम बनाते हैं तो उसमें विशेषण शब्द लगा लगाकर भी हम संज्ञा शब्द को, संज्ञा के वाक्यों को बना सकते हैं और बिना विशेषण के भी हम संज्ञा पद को बना सकते हैं, संज्ञा पद के वाक्य को हम बना सकते हैं। वाक्य में संज्ञा पद कर्ता, कर्म, पूरक, करण, अपादान, अधिकरण आदि कई कार्य ऐसे होते हैं। जैसे कि नीना सो रही है या ये एक कर्ता के रूप में है। जो नीना है वो एक कर्ता के रूप में कार्य कर रही है। रोहन विद्यार्थी के रूप में एक पूरक के रूप में कार्य कर रहा है और जो ये जो वह चाय पी रहा है वह एक अपना वो अपना कर्म कर रहा है। उसने चाकू से सेब काटा, यह एक करण के रूप में है। संज्ञा के प्रकार, आइए हम लोग संज्ञा के प्रकार जानते हैं। संज्ञा के भेद के संबंध में व्याकरण का एक मत नहीं, यानी व्याकरण का एक, एक व्याकरण में एक मत नहीं है। यानी व्युत्पत्ति के व्युत्पत्ति की दृष्टि से संज्ञा के तीन भेद होते हैं, जातिवाचक, व्यक्तिवाचक और भाववाचक। और अर्थ के विचार से संज्ञा के पांच भेद होते हैं। यानी व्याकरण में हमारी जो वैज्ञानिक हैं उनमें एक मत नहीं होता है। व्युत्पत्ति के आधार पर संज्ञा के तीन भेद बताए गए हैं और जबकि अर्थ के अर्थ, अर्थ के आधार पर संज्ञा के पांच भेद बताए गए हैं, जातिवाचक, व्यक्तिवाचक, द्रव्यवाचक, समूहवाचक एवं भाववाचक। तो व्यक्तिवाचक संज्ञा के बारे में आज हम लोग जानकारी हासिल करते हैं बच्चों, या व्यक्तिवाचक किसे कहते हैं। जिन शब्दों से किसी विशेष व्यक्ति, प्राणी अथवा स्थान और वस्तु के नाम का बोध होता है उसे हम क्या कहते हैं? व्यक्तिवाचक संज्ञा हम कहते हैं। जिन शब्दों से किसी विशेष व्यक्ति के बारे में पता चलता है, जैसे हमारे विशेष व्यक्ति में आ जाते हैं नरेंद्र मोदी, यह एक विशेष व्यक्ति हैं। चेतक जो घोड़ा है वो एक विशेष घोड़ा है। विक्टोरिया मेमोरियल ये जो स्थान है वो विशेष स्थान है। यमुना नदी विशेष है। जो पर्वत है हमारा वो भी एक विशेषता रखता है और जापान जो देश है वो भी विशेष है। इस तरह जो भारत हमारा देश है वो भी विशेष विशेष देश है। व्यक्तिवाचक संज्ञा में निम्न रूपों का वर्णन किया गया है, जैसे कि व्यक्तियों के नाम, जैसे श्याम, हरि, सुरेश, ये सब क्या होते हैं, व्यक्तिवाचक संज्ञा के रूपों का वर्णन इसमें किया गया है। जैसे जैसे यहाँ दिशाओं के नाम, जैसे उत्तर, पश्चिम, दक्षिण, पूरब, उसके बाद यह देशों के नाम दिया गया, राष्ट्रीय जातियों के नाम दिया गया, समुद्रों के नाम दिया गया, नदियों, पर्वतों, ये जितने सारे उदाहरण हैं ये सब व्यक्तिवाचक उदाहरण है बच्चों। इसे आप ध्यान से पढ़ें और इसे ध्यान देकर इसे याद भी कर लें। उसके बाद से दूसरा जो होता है, जो दूसरा जो भेद है वो है जातिवाचक संज्ञा। जिस शब्द जिस शब्द से किसी वर्ग के सभी प्राणियों, वस्तुओं या स्थानों अर्थात उसकी संपूर्ण जाति का बोध होता है उसे हम संज्ञा कहते हैं। जिस शब्द किसी वर्ग के यानी किसी वर्ग के समूह का यानी प्राणियों, वस्तु या स्थान अर्थात जिसकी संपूर्ण जाति का बोध होता है, चाहे वह जाति जा, जानवरों का हो, पक्षी का हो, मनुष्य का हो, उसे ही हम क्या कहते हैं? उसे हम जातिवाचक संज्ञा कहते हैं। जो हमारी जाति के बारे में हमें बताता है, उसे हम जातिवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे आदमी, लड़का, लड़की, गाय, तालाब, किला, नदी, पर्वत, देश, शहर आदि, यह सब जातिवाचक के मुख्य उदाहरण होते हैं। उसके बाद आता है भाववाचक संज्ञा। जिस शब्द से किसी गुण, दोष, स्वभाव, भाव, स्थिति या अवस्था आदि का बोध होता है, उसे हम भाववाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे अच्छाई है, बुराई है, सच्चाई है, भलाई है, खटास है, मिठास है, मोटापा है, ये सब क्या है? ये गुण और दोष हैं। यानी कि भाववाचक संज्ञा में गुण, दोष, अच्छ, अवस्था, भाव आदि का जब बोध होता है तो उसे हम हाँ, उसे हम भाववाचक संज्ञा कहते हैं। यानी भाववाचक संज्ञा में जो वाक्य बनता है वो अवस्था के अनुरूप बनता है, भाव के अनुरूप बनता है, गुण दोष के अनुरूप बनता है। तो उसे बच्चों जब इस तरह के वाक्य आते हैं तो हम समझ जाते हैं कि यह भाववाचक संज्ञा है। उसके बाद द्रव्यवाचक संज्ञा होती है। जिन शब्द जिन शब्द, संज्ञा शब्दों से किसी धातु, द्रव्य आदि पदार्थों का बोध होता है, उसे द्रव्यवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे धातु में या द्रव्यवाचक में घी और तेल और धातु के रूप में सोना, पीतल, चावल, गेहूँ, ये सब क्या होते हैं? ये सब धातु के रूप में आते हैं और कोयला, लोहा, ये सब धातु के रूप में आते हैं और द्रव्य के रूप में आते हैं। घी, तेल, ये सब जितने होते हैं, ये सब द्रव्य के रूप में आते हैं। तो जो द्रव्य, द्रव्यवाचक और जो द्रव्यवाचक और धातुवाचक आदि पदार्थों का बोध कराता है, उसे हम क्या कहते हैं? द्रव्यवाचक संज्ञा। इसे हम द्रव्यवाचक संज्ञा कहते हैं। कुछ गणनीय संज्ञा, कुछ अगणनीय संज्ञाओं के बारे में भी यहाँ बताया गया है। गणनीय संज्ञा जिसकी गणना गणना हम कर सकते हैं, जिसे हम गिन सकते हैं, उसे से हम गणनीय संज्ञा कहते हैं और अगणनीय संज्ञा कहते हैं। आ, कुछ संज्ञा पदों के बहुवचन रूप बन सकते हैं और कुछ के नहीं बन सकते। कुछ जो संज्ञा पदों के हैं उसके बहुवचन रूप बन सकते हैं, यानी जो उनके रूप होते हैं वो परिवर्तित हो सकते हैं और कुछ के नहीं बन सकते हैं। जिन संज्ञा पदों के बहुवचन रूप बन सकते हैं उन्हें हम गिन सकते हैं, गिन सकते हैं और उनके पहले संख्यावाचक शब्दों का प्रयोग कर सकते हैं। यानी कि जो जिन पदों के बहुवचन रूप बन सकते हैं उन्हें हम गिन सकते हैं और उन्हें उनके पहले हम संख्यावाचक संज्ञा यानी उनके जो आगे है वाक्य के आगे हम संख्या वचन संख्या लगा सकते हैं।
उदाहरण के लिए यहाँ पे दिया गया है, जैसे एक लड़का, दो लड़के, एक पुस्तक, दस पुस्तकें, एक, ये सब संख्यावाचक के उदाहरण होते हैं। जो संख्यावाचक, जो संख्या हम लगाते हैं किसी वाक्य के आगे संख्या लगाते हैं और इन पदों के हम बहु बहुवचन रूप बदल सकते हैं। जैसे ये लड़के हो गया, पुस्तकें हो जाएगा, गुण पांच विशेषताएं, एक कार्य, कई कार्य ऐसे हो सकते हैं। ये एक वचन से बहुवचन में इनका रूप परिवर्तन होता है, उसे हम गणनीय संज्ञा कह कहते हैं। और अगणनीय संज्ञा के बारे में बताते हैं, जिन सब क्या पदों के बहुवचन रूप नहीं बन सकते हैं, यानी हम उनको गिन नहीं सकते हैं और उनके पहले संख्यावाचक शब्दों का प्रयोग भी नहीं हो सकता है। जैसे गणनीय शब्दों में बहुवचन में रूप में परिवर्तन होता है और उनके वाक्यों के आगे संख्यावाचक लग सकता है, लेकिन अगणनीय शब्दों में के पदों में बहुवचन रूप नहीं बदल सकता और न ही उनमें संख्यावाचक शब्दों का प्रयोग किया जा सकता है। जैसे दया, बुढ़ापा, पानी, पढ़ाई, दूध, इन इनका बहुवचन यानी इनका रूप हम परिवर्तन परिवर्तित नहीं कर सकते हैं। ऐसे संज्ञा को अगणनीय संज्ञा कहते हैं। सामान्यतः व्यक्तिवाचक और बहुत से भाववाचक संज्ञाएं अगणनीय संज्ञाएं होती हैं। जैसे रंजन, बच्चों आप ध्यान से देखें, उदाहरण में व्यक्तिवाचक और भाववाचक संज्ञाएं दी गई है, जिसमें बहुत सारे अगणनीय संज्ञाओं का प्रयोग किया जाता है। जैसे रंजन, दिल्ली, बचपन, लड़कपन, ये सब इतने सारे उदाहरण दिए गए हैं। धातु तथा द्रव्यवाचक संज्ञाएं भी अगणनीय होती हैं। धातुवाचक संज्ञा अभी हमने पढ़ा था, धातुवाचक संज्ञा, द्रव्यवाचक संज्ञा किसे कहते हैं? धातु, धातु का अर्थ होता है सोना, पीतल, कोयला, लोहा, ये सब धा, धातुवाचक होते हैं। और द्रव्यवाचक में आ गया घी, तेल, ये सब अगणनीय होते हैं। जैसे लोहा, सोना, चांदी, पानी, दूध, ये सब क्या होते हैं? ये सब द्रव्यवाचक संज्ञा भी होते हैं। बच्चों, मैं अब यह अध्याय यहीं समाप्त करती हूँ। दूसरे कक्षा में मैं आप लोगों को इसके आगे पढ़ाऊंगी। धन्यवाद।